अलो टेस्टरॉस, वेल्कम तो LHLOO, मैं हो दिवेंगों को और हम बात करेंगे भी ओर देखेंगे कहां पर anti कर सकता है, और कहां exit हो सकता है यहां पर अजुत करेंगे तो देख सकते हैं यह बैंग निप्टी का वन और चार्ट लिया मैंने तो वन और चार्ट में आप देख सकते हैं बैंग निप्टी ट्राइंगल सेफ फोर्म करे रहा है तो आप देख सकते हैं बैंग निप्टी एक ट्राइंगल सेफ में चल रहा है और ट्राइंगल सेफ का अंदर में एक होता है आप देख सकते हैं एक Bahar में मरकेट चल रहा है जिसे आप देख सकते हैं यहां पर अगर मैंने इसको थोड़ अ यहां पर देखा दू तो अब देख सकते हैं मैंने एक शरेसितिन आइन ड्रोओ किया अर्शॉरी स्दॉदिंग लाइन तो connect करके PPS, lower or higher point को तो हमें क्या हुआ एक resistance line supporting line मिला हुआ है तो मैं पहले इसको हता देता हूँ तो अब देख सकता है market एक just a minute तो एक range में अभी चल रहा है तो यहां पर देख सकता है तो यह एक range हुआ तो एक range में मुझे लगता है यह range में market थोड़ा बहुत कुछना है क्योंकि हमें range मिला तो इस range का अंदर में हमें और एक range मिला हुए जो हम इसको triangle range बोल चकता है triangle shape में तो अब देख सकता है यह higher point था पहले तो next यह lower point एक मिला हुआ है तो market मुझे लगता है यह range में थोड़ा रुखना चाहिए है अगर इसको break किया तो जीसे मैंने इसको range डाल दी आभी हम 15 मिनित में देखेंगे थोड़ा में चोटा कर देता हूं तो यह देख सकता है ज़दा ज़दा टेडर का क्या problem होता है तो वह लोग डेखता है यह breakout कर दिया रही तो breakout वह लोग शॉट कर लेंगे जिसे पूट को buy कर देंगे तो उनको लगता है और नीचे जाएगा लेकिन क्या होता है यह नीचे market अना बन हो जाता है तो market यह एरिया से आके फिर उपर जाने का जाने का कुछिज करता है तो इसलिए आपको अगर इसे इसको breakout किया लोवर पॉइंट को इसको आप पूट को बाय करके एराउंड 27,200 का असपास आप market चे निकाल चेकता है तो next क्या होता है कभी कभी market यहां से जा कि यह breakout कर दिया तो जो टेडर होता है वह लोग को लगता यह higher point breakout हो गया जो diagonal triangle set था उसको breakout का marker उपर जाएगा लेकिन exactly यह इसा होता नहीं क्या होता है एक range में से लोगा है तो market इसको breakout करके जदा जदा यहां पर जाके market फिर से निश्याने शुरू कर देता है तो इसलिए आपको क्या करना है अगर इसको call buy किया तो आप around 27,784 range में आप market से निकल चकता है और put को buy किया तो आप क्या कर चकता है यह 27,211 में आप market चे बाहर आचकता है कि यहां से फिर से market उपर जाने का संसे से so I hope you enjoy this video if you like this video please like and subscribe thanks for watching